अगर आपको ये पता नहीं है कि लाइफ में क्या करना है, अगर आप फ्यूचर को लेके बार बार कंफ्यूज्ड हो जाते हो, तो आज की ये वीडियो आपके लिए है। जब मैंने अपनी पहली जॉब शुरू करी थी, मैं 18 साल का था और एक 18 साल का लड़का जैसे सोचता है वैसे मैं सोचता था। एक उम्र होती है कि हम बहुत ज्यादा कंपैरिजन करते हैं, दूसरों के साथ अपनी तुलना करते हैं। तो उस टाइम पे मैं भी देख रहा था अपने दोस्तों को जो मेरे साथ स्कूल में थे कि वो कॉलेज जाएंगे, कॉलेज में मस्ती करेंगे, कॉलेज एंजॉय करेंगे, और मैं घर के हालातों की वजह से, फीस की वजह से कॉलेज नहीं जा सकता। लेकिन उसी कंपैरिजन के टाइम पे मैंने ये भी सोचा कि वो घर से पैसे ले रहे हैं और मैं पैसा कमा रहा हूं और घर पे पैसा दे पाऊंगा। तो अपने आप को एक गोल दिया, एक टारगेट दिया कि जब तक मेरे दोस्त ग्रेजुएशन करेंगे और उसके बाद उनकी जॉब शुरू होगी, तब तक मेरा सैलरी, मेरा पैकेज और मेरी सेविंग उनसे ज्यादा होनी चाहिए। वो 3 साल में पैसा लगा के जहां से स्टार्ट करेंगे, मुझे 3 साल में पैसा कमा के उनसे आगे होना है। कंपैरिजंस करना गलत हो सकता है, लेकिन मेरा सच है उस टाइम पे मैंने किया और 3 साल में एग्जैक्टली वही हुआ। जब मैं 21 का था, एक अच्छी सैलरी थी, एक अच्छी पोजीशन थी, गोल जैसे सोचे थे वैसे टिक हुए थे, कॉन्फिडेंस से भरा हुआ था। और सिर्फ मैं ही नहीं, पूरी फैमिली मेहनत कर रही थी। अब दिन बेहतर हो रहे थे। जिन्होंने मेरे पिछले Episodes देखे हैं उनको आइडिया होगा कि कौन सी एक स्ट्रगल हमारी रही थी, कर्ज रहा था, बहुत टफ टाइम रहा था। लेकिन अब 2009 में चीजें बेहतर थी, कर्ज खत्म हो चुका था, अपने आप को हम बिल्ड कर रहे थे, हर कोई अपने अपने प्रोफेशन में, अपने अपने करियर में पूरी मेहनत कर रहा था, अपने आप को एस्टेब्लिश कर रहा था। और साथ में जब भी हमें टाइम मिलता था, अपनी जॉब, अपने काम के अलावा जब भी टाइम मिलता था, तो हम मिलकर कुछ ना कुछ करने की कोशिश करते थे कि हम अर्निंग्स क्रिएट कर सके, इनकम को इंक्रीज कर सके। क्योंकि 10 साल हो चुके थे, 10 साल पुराने दिन याद थे, वो दिन वापस लाने थे, वो बनवास चल रहा था, एक्सेप्ट नहीं किया था कि हम वापस नहीं पहुंचेंगे, बनवास था, वापस जाना था, पूरी मेहनत करनी थी, वापस पैसा कमाना था और फैमिली को दोबारा उस लेवल तक लेके जाना था। अब एक चीज मुझे पहले दिन से क्लियर थी कि मुझे अल्टीमेटली तो बिजनेस करना है, क्योंकि जिस तरह की ग्रोथ मैं चाह रहा हूं, मुझे लगता था जॉब में मुझे वो ग्रोथ नहीं मिल सकती, वो लेवल नहीं मिल सकता जो मैं बिजनेस से मेहनत करके अचीव कर सकता हूं। मैं यहां जॉब या बिजनेस को गलत नहीं कहना चाह रहा, लेकिन अपना अपना एक थॉट है। तो मेरा थॉट था कि जो मेहनत मैं डाल रहा हूं, जहां पहुंचना चाह रहा हूं, वहां मुझे बिजनेस से रिजल्ट मिलेगा। तो उस टाइम पे मैं और मेरी फैमिली अपने अपने काम के साथ एज अ साइड बिजनेस कुछ वेबसाइट्स बनाने की कोशिश कर रहे थे, वेबसाइट्स के थ्रू अर्न करने की कोशिश कर रहे थे। मैंने कहा मैं अपनी जॉब छोड़ के इस चीज को अपना कंप्लीट बिजनेस बनाऊंगा। मेरे को कोई कोडिंग का एक्सपीरियंस नहीं, हमारी फैमिली में किसी को कोई कोडिंग का एक्सपीरियंस नहीं, कोई टेक्निकल बैकग्राउंड नहीं, लेकिन चुल है कि पैसा कमाना है, राइट, वापस अपने वो अच्छे दिन लेके आने हैं। तो मैंने कहा मैं अपनी जॉब छोड़ूंगा और इस चीज को करूंगा। मेरे कुलीग्स ऑफिस में कई लोगों ने बहुत रोका मुझे कि तू अपने करियर के पीक पे 21 साल की उम्र में कोई एयरलाइंस के अंदर ग्रुप ट्रेनर बन जाए, सोच तेरा करियर कहां पहुंचने वाला है और तू उस जॉब को छोड़ रहा है। और एक बार अगर आप अपने इस स्टेज पे जॉब छोड़ दोगे तो वापस आना बहुत मुश्किल है। अगर बिजनेस में लॉस हुए, अगर बिजनेस नहीं चला, अगर तू सस्टेन नहीं कर पाया, मेजॉरिटी बिजनेस शुरू में ही फेल हो जाते हैं, तो वापस यहां से शुरू करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। मैंने कहा इतने सालों से जो हमने स्ट्रगल किया है उसमें से सबसे अच्छी चीज यही तो सीखी है कि अब डर नहीं लगता। जब आप कई बार जमीन पे पटके जाते हो ना, तो आपको जमीन पे गिरने से डर नहीं लगता। मैंने सोचा कि जब दिन अच्छे नहीं चल रहे थे तो खून पसीना एक करके, दिन रात एक करके जॉब पे टाइम दिया। अब जब दिन बेहतर हो रहे हैं तो वही खून पसीना एक करके मैं बिजनेस करने का रिस्क ले सकता हूं। तो मैं अपनी लिमिटेड सी सेविंग के साथ अपनी टॉप प्रोफाइल को मैंने रिजाइन किया और घर में एक लैपटॉप के साथ बैठ गया और वेबसाइट्स क्रिएट करने। जॉब साइट्स बनाई, सिर्फ इंडिया के लिए नहीं, नाइजीरिया के लिए, ऑस्ट्रेलिया के लिए, कई ऐसी कंट्रीज जहां मुझे लगा जॉब साइट्स नहीं है, वहां पे मैं जॉब साइट क्रिएट करूंगा। ट्रेनिंग के रिलेटेड साइट बनाई। i20 launch हुई थी Hyundai की, मैंने कहा i30 आएगी, मैं पहले से उसकी साइट रेडी रखूंगा तो मैं एड रेवेन्यू से कमाऊंगा। i30 की वेबसाइट बना दी जो कि आज तक आई नहीं। अब मैं दिन रात लैपटॉप पे लगा रहता था, इमेजिन करता था ये लैपटॉप नहीं खोल रहा, मैं एक नोट छापने की मशीन खोल रहा हूं और इससे मुझे पैसा कमाना है। टेक्निकल बैकग्राउंड नहीं है, साइंस स्टूडेंट नहीं हूं, लेकिन फिर भी कोडिंग, जावा, इसके अंदर जो समझ आ रहा है वो करते जाना है। लेकिन बिजनेस की नेचर है, उतार चढ़ाव आएंगे, अप्स एंड डाउन्स आएंगे। एक बार लॉस हुआ, हिम्मत करी, कोई बात नहीं, मैं करता रहूंगा। दूसरी बार लॉस हुआ, समझ नहीं आ रहा था क्या करना है, कैसे ठीक करना है, क्योंकि कोई कोडिंग का एक्सपीरियंस नहीं है, कोई टेक्निकल बैकग्राउंड नहीं है। तो लगा कि यार should I do it, should I not do it, करूं, करते रहूं या ना करूं, कुछ और करूं। फिर हिम्मत करी, तीसरी बार प्रॉफिट्स आने शुरू हुए, अच्छे प्रॉफिट्स आने शुरू हुए और बड़ा लॉस हुआ, बहुत बड़ा लॉस हुआ। जो सेविंग थी वो खत्म हो गई, कुछ नहीं बचा और मुझे गिव अप करना पड़ा, उस बिजनेस को छोड़ना पड़ा। अब गिरने से तो हमें डर नहीं लग रहा था, लेकिन हम तो गिर गए। अब गिर गए तो सीखने की कोशिश करी, समझने की कोशिश करी और मैंने देखा कि मैं क्या गलती कर रहा था। और जो गलती मैं उस टाइम पे कर रहा था अपने बिजनेस में और अपनी लाइफ में, वही गलती मुझे नजर आता है कि आप में से बहुत सारे लोग कर रहे हैं। हो सकता है आप भी वही गलती कर रहे हो, इसीलिए क्लैरिटी नहीं होती लाइफ में क्या करना है, कंफ्यूज रहते हैं, कभी जोश आता है और कभी अचानक जोश खत्म हो जाता है, इरिटेटेड रहते हैं, समझ नहीं आता। Let's understand कि मैं क्या गलती कर रहा था। हम सब जी रहे हैं, मैं जी रहा हूं, आप जी रहे हो, हर कोई जी रहा है, जिए जा रहे हैं, जिए जा रहे हैं। लेकिन अचानक मैं आपसे यह सवाल पूछता हूं, नॉक नॉक, जी क्यों रहे हैं भाई साहब, जी क्यों रहे हैं? तो सोच के देखो, आपको जवाब भी नहीं मिल रहा होगा। जिए जा रहे हैं, जिए जा रहे हैं, कई सालों से जिए जा रहे हैं, लेकिन पता नहीं है क्यों जी रहे हैं। बिजनेस कर रहे हैं, करते जा रहे हैं, लेकिन पता नहीं है क्यों कर रहे हैं। करियर परसू कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, लेकिन उसके पीछे विजन नहीं है, रीजन नहीं है, कोई स्ट्रॉन्ग कारण नहीं है, इसीलिए मन नहीं लगता, बहुत जल्दी भटक जाते हैं, बहुत जल्दी गिव अप कर जाते हैं। कभी देखा है कोई ऐसा इंसान, कोई अचीवर, कोई विनर जो फर्श से अर्श पहुंच गया हो और उसके पास विजन नहीं है? कोई ऐसा लीडर देखा है जो कोई रेवोल्यूशन लीड कर रहा है लेकिन उसके पास कोई विजन नहीं है? अगर उसके पास विजन नहीं होगी लोग जुड़ेंगे नहीं। कोई स्टार्टअप सक्सेसफुल नहीं हुआ बिना कारण के, बिना वाई के, बिना विजन के। कभी कोई सुपर सक्सेसफुल इंसान कहता है कि बस एक दिन बैठा था, बैठे बैठे टाइम पास कर रहा था, मैंने देखा ओ मैं तो सक्सेसफुल हो गया, मेरे पास तो कोई कारण नहीं था सक्सेसफुल होने का, काम करने का, बिजनेस करने का। Everyone had a vision. Visionary का स्पेलिंग में आंसर है ना, विजनरी बनना है तो क्या चाहिए? विजन चाहिए। विजनरी बनना है तो क्या चाहिए? विजन चाहिए। वंस अगेन, विजनरी बनना है तो क्या चाहिए? विजन चाहिए। विजन क्या है? हम में से बहुत सारे लोगों को लगता होगा ये तो एक किताबी वर्ड है, विजन, कॉर्पोरेट्स में यूज होता है विजन स्टेटमेंट, ये एक बुकिश लैंग्वेज है। नहीं, विजन एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है, विजन एक बहुत बड़ी पावर है। अगर अभी अभी इस वीडियो में ही आप इस चीज को समझ जाओगे ना तो लाइफ की कई कंफ्यूजन्स को खत्म कर लोगे, आपकी मोटिवेशन खत्म नहीं होगी अगर आपने विजन समझ लिया। Vision is very simple. Vision is अगर आप आंखें बंद करके अपने फ्यूचर को देख पा रहे हो, कहां पहुंचना चाह रहे हैं, क्या करना चाह रहे हैं, उसको क्लियरली देख पा रहे हो। आज आसपास कचरा हो सकता है, आज आसपास मुश्किलें हो सकती है, चैलेंजेस का रास्ता हो सकता है, दरिया हो सकता है मुश्किलों का, लेकिन उसके पार देख पा रहे हो, उसके बियॉन्ड देख पा रहे हो। आंखें बंद करके आप देख पा रहे हो कि यहां मुझे पहुंचना है, ये मुझे करना है। जिस भी चीज की आपको फिक्र है उसका फ्यूचर देख पा रहे हो। अपनी फिक्र है तो अपना फ्यूचर देख पा रहे हो। फैमिली के साथ कंसर्न्ड हो तो अपने रिलेशंस का फ्यूचर देख पा रहे हो। देश के लिए कंसर्न्ड हो तो आपके माइंड में देश के लिए एक विजन है कि मैं देश में ये चेंज लाना चाहता हूं, दुनिया के लिए, एनवायरनमेंट के लिए। विजन हर उस चीज के लिए हो सकती है जिसकी आपको फिक्र है, और अगर खुद की फिक्र है तो खुद की विजन तो सबसे पहले होनी चाहिए। जब आपके पास विजन नहीं होती ना, आप बार बार कंफ्यूज हो जाते हो। आप अचानक आपका किसी चीज को करने का मन करता है, फिर वो मन भटक जाता है। अचानक किसी चीज को लेकर जोश आता है, फिर वो जोश फेड आउट हो जाता है, हवा खत्म हो जाती है। बिना विजन के हम हमेशा कभी कुछ कर लो, कभी ये कर लो, कभी कोई चीज अट्रैक्ट कर रही है, गलत रास्तों में निकल जाते हैं। क्यों? क्योंकि कोई स्ट्रांग कारण नहीं है, कोई फ्यूचर के साथ चीज लिंक्ड नहीं है। हमें तो एक ब्रश करने के लिए भी कारण चाहिए कि उससे दांत साफ होते हैं। हमें नहाने के लिए कारण चाहिए कि उससे मेरी बॉडी साफ होती है। हमें गाड़ी निकालने के लिए कारण चाहिए कि मुझे कहां पहुंचना है। शॉपिंग करने के लिए कारण चाहिए कि इससे मुझे क्या फायदा होगा। तो जिंदगी जीने के लिए, जिंदगी को पावरफुल बनाने के लिए, खुशी से भरने के लिए एंजॉयमेंट से भरने के लिए, सेटिस्फेक्शन और अचीवमेंट से भरने के लिए, अपने पोटेंशियल को बाहर निकालने के लिए, उसके लिए तो कारण चाहिए और वो कारण है विजन। जब आपकी विजन क्लियर होती है ना, आपको पता होता है कैसे लोगों के साथ, कैसे दोस्तों के साथ मुझे टाइम स्पेंड करना है और कैसे के साथ नहीं करना, कौन सी हैबिट्स मेरी उस विजन के लिए सही है, कौन सी हैबिट्स सही नहीं है, कहां मुझे कितना टाइम लगाना है। जब प्रॉब्लम्स आती है रास्ते में, आप घबराते नहीं हो, आप कहते हो यस मुझे मेरी विजन नजर आ रही है, ये रास्ते के कुछ पत्थर है, इनसे सीखूंगा, इनको साइड करूंगा। जब आप छोटे छोटे गोल्स बनाते हो और वो विजन के साथ लिंक्ड होते हैं तो उन गोल्स में एक आग आती है। उठने का कारण होता है, करने का कारण होता है, क्योंकि आप उस विजन को देख पा रहे होते हो। अब अगर अपनी विजन को ढूंढना चाहते हो तो सबसे पहले अभी के अभी एक छोटी सी एक्टिविटी करते हैं, बाद में करेंगे आलस, ये सब चीजें अपने विजन के रास्ते में मत आने देना। मैं आपके साथ खड़ा हूं, आप इस एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करो। कोशिश करते हैं ना अपनी विजन को बाहर निकालने की। सो अपने आलस को साइड करो, अपनी जिंदगी के लिए स्टेप लो, अपनी आंखें बंद कर लो, एक बार रिलैक्स हो जाओ, आंखें बंद कर लो, close your eyes and relax yourself. मैं भी अपनी आंखें बंद कर रहा हूं, आप भी अपनी आंखें बंद करो। Let's relax ourselves. दोस्तों, विजन का मतलब है उन चीजों को इमेजिन करना, उन चीजों की कल्पना करना जो एग्जिस्ट नहीं करती, और वो हम तभी कर पाएंगे जब हम जेन्युइनली सीरियसली अपनी आंखें बंद करेंगे। So close your eyes. अब अपने मन को बिल्कुल खुला छोड़ दो, उसको आजाद छोड़ दो और फ्यूचर में जाने दो। अपने फ्यूचर को देखने की कोशिश करो, अपने फ्यूचर में कहां पहुंचना चाह रहे हो, क्या करना चाह रहे हो, क्या महसूस करना चाह रहे हो, क्या अचीव करना चाह रहे हो, किस तरह की जिंदगी, किस तरह के रिलेशंस, किस तरह की आदतें, किस तरह के इंसान हो आप, इस चीज को देखने की कोशिश करो, महसूस करने की कोशिश करो। अभी ये मत सोचो कि जो आप देख रहे हो वो मुमकिन है या नहीं, पॉसिबल है या नहीं। अभी सिर्फ आजाद मन से सोचने की कोशिश करो, अपने फ्यूचर को देखने की कोशिश करो, उस खुशी को महसूस करो, उस गर्व को महसूस करो, उस सेटिस्फैक्शन को महसूस करो। कौन सी चीज है जो आपको खुशी दे रही है, कौन सी चीज है जो आपको अच्छा महसूस करा रही है। अब इसकी डिटेल देखने की कोशिश करो, अपने अल्फाजों में, अपने वर्ड्स में इसको डालने की कोशिश करो, क्या है उसको मन में अपने आंखों के आगे लिखने की कोशिश करो, उस लेवल को फील करो, उसको वर्ड्स दो, उसको एक लाइन में डालो। अब इस फीलिंग के साथ एक बार धीरे से अपनी आंखें खोलो। ये एक छोटी सी एक्टिविटी थी, इसको आप और टाइम देके और तरीके से कर सकते हो और अपने विजन को समझने की कोशिश कर सकते हो। विजन जरूरी नहीं है एक हो या एक ही लाइन हो या एक ही एरिया में हो। विजन फैमिली को लेके भी हो सकती है, विजन काम को लेके भी हो सकती है, विजन सोसाइटी को लेके भी हो सकती है, और वो तीनों को एक लाइन में जोड़ा भी जा सकता है। विजन जरूरी नहीं है जो एक बार डिफाइन कर दी वो चेंज नहीं हो सकती, एनवायरनमेंट बदलता है, हालात बदलते हैं। आप उसको सोच सकते हो कि मुझे इसमें, मैं अब एज अ इंसान बदला हूं तो इस विजन को बदल सकता हूं, लेकिन कोई कारण तो होगा, एक डेस्टिनेशन तो होगी। रास्ता बदल सकता है, डेस्टिनेशन आगे पीछे हो सकते हैं, लेकिन चलने के पीछे एक रीजन तो होगा, ग्रो तो कर रहे होंगे। और ये विजन जो भी आपने दिमाग में बनाई है, बनाओगे, इसको कई बार देखो, कई बार जीने की कोशिश करो, कई बार इसको फील करने की कोशिश करो, अपने रूटीन में इसको लाओ, इसमें और डिटेल्स डालो, इसमें और इंफॉर्मेशन डालो, इसको और अपने दिल के साथ जोड़ो। आपको हर रोज हर चीज करने का कारण मिलेगा, सही डिसीजंस लेने का रास्ता मिलेगा, एक मोटिवेशन मिलेगी जो खत्म नहीं होगी और कंफ्यूजन्स खत्म होती जाएंगी। अब जो भी आपकी विजन है और जहां भी आप हो, इसके बीच में आएंगे आपके गोल्स, आपके माइलस्टोन्स कि ये करना है, फिर ये करना है, ये करते हुए यहां पहुंचना है। तो कई सारे स्टेप्स आप डिफाइन कर सकते हो, लेकिन आपको उसके पीछे की विजन पता होगी। वो स्टेप्स करते हुए आप यहां पहुंचो, यहां पहुंचो या फिर यहां पहुंचो, as a human, as a इंसान, एज अ पर्सन आप कितना ग्रो करोगे, कितनी शानदार पर्सनैलिटी बनाओगे, ये सोच के मुझे बहुत खुशी हो रही है। आपको हो रही है तो कमेंट्स में जरूर बताना कि जब विजन होगी और अपने आज से उधर चलना शुरू करेंगे तो एज अ इंसान हम ग्रो करेंगे या फिर पीछे जाएंगे, ग्रो करेंगे या पीछे जाएंगे, कमेंट्स में बताना। मैंने लाइफ से और बिजनेस से ये बहुत बड़ा लेसन सीखा कि आपके पास एक स्ट्रॉन्ग कारण होना चाहिए, एक वाई होना चाहिए, तभी बर्निंग डिजायर आता है। तो विजन होगी तो डिजायर आएगा। इस बिजनेस के पीछे कोई स्ट्रॉन्ग कारण नहीं था कि मैं हिंदुस्तान में बहुत सारी जॉब्स या दुनिया में बहुत सारी जॉब्स क्रिएट करना चाहता हूं, मैं कैटलिस्ट बनना चाहता हूं, मैं एम्प्लॉयबिलिटी को जनरेट करना चाहता हूं। बिजनेस को लेके कोई विजन नहीं थी, एक ही पर्पस था, किसी तरीके पैसा आए, इधर से आए उधर से आए, आज ये साइट बना लो, आज वो साइट बना लो। भटक भी रहा था और बहुत जल्दी गिव अप भी कर रहा था। लेकिन अगर विजन होती, मैं और डीप जाता, मैं प्रॉब्लम्स को और अच्छे से हैंडल करता, मैं इस चीज को और अच्छे लेवल पे बिल्ड करता, चाहे लोगों से मिलता, चाहे टीम हायर करता, कई सारे सोल्यूशंस आज मुझे नजर आते हैं, तब नहीं आ रहे थे। लेकिन जो गलती मैंने बिजनेस में करी, लाइफ में करी, मैं चाहता हूं मेरे दोस्त ना करें, इसीलिए अपनी कहानी के Episodes के थ्रू ये इंसिडेंट्स, ये एक्सपीरियंसेस आपसे शेयर कर रहा हूं। लेकिन तब पैसे खत्म हो चुके थे, मैं बिजनेस को फुल टाइम एक्टिवली अब नहीं कर सकता था। सोचा था अब तो कभी जॉब नहीं करनी, बहुत पैसा कमाऊंगा, लेकिन वापस अपना रिज्यूमे बनाया, जॉब साइट्स बनाने वाला अब वापस जॉब साइट्स के ऊपर naukri.com, monster.com के ऊपर अपने रिज्यूमे को अपलोड कर रहा है। अपना रिज्यूमे हाथ में लेकर निकल गया मैं जॉब्स की मार्केट में। I am available for hire, please give me a job. इसके बाद क्या हुआ, कैसे मैंने अपनी विजन के ऊपर काम किया और कैसे अपनी लाइफ को बदला, ये सब मैं आपको बताऊंगा मेरी कहानी के अगले एपिसोड में। आपको ये वीडियोस कैसी लग रही हैं मुझे कमेंट्स में जरूर बताना। आप Instagram पे him eesh madaan आईडी पे मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं और इस सीरीज के बाकी Episodes देखने के लिए आप यहां पे क्लिक कर सकते हैं। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक खुश रहिए, खुशियां बांटते रहिए। I love you all.